नमस्कार दोस्तों, मैं आशुतोष आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल दोसाकारा वैदिक एस्ट्रोलॉजी में। वार्षिक राशिफल के सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं तुला राशि की। तो चलिए ज्यादा समय ना बर्बाद करते हुए सीधे आगे बढ़ते हैं। आपके सामने जो स्क्रीन है वहां पे मैंने ट्रांजिट की डिटेल्स डाली है, जहां आप बृहस्पति, शनि, राहु और केतु को देखिए। जब वार्षिक राशिफल की बात आती है तो बड़े ग्रहों की ट्रांजिट काफी मायने रखती है, और जब मंथली राशिफल की बात आती है तो छोटे ग्रहों की ट्रांजिट की जब उनके साथ युति होती है तो काफी रिजल्ट अलग निकल के आता है। तो चलिए हम फोकस करते हैं बड़े ग्रह के ट्रांजिट पे। सबसे पहले बृहस्पति की बात करते हैं। देखिए बृहस्पति ऑलरेडी अप्रैल 2023 में ट्रांजिट कर चुके हैं मेष राशि में, और मई 1, 2024 को वो वृषभ राशि में ट्रांजिट करने वाले हैं। अब बात करते हैं शनि की। 17 जनवरी 2023 को ऑलरेडी वो कुंभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं और 2.5 साल चूंकि एक राशि में रहते हैं तो इस साल तो पूरे ही आपके कुंभ राशि में ही रहने वाले हैं। जब राहु की बात करें तो 30 अक्टूबर 2023 को राहु मीन राशि में जा चुके हैं। केतु 30 अक्टूबर 2023 को कन्या राशि में जा चुके हैं। अब चूंकि राहु और केतु का ट्रांजिट करीब 19 महीने के लिए होता है तो इस साल वो इन्हीं दो राशि में रहने वाले हैं और इसके हिसाब से आपके कौन से घर में रहेंगे और उसी के हिसाब से आपका रिजल्ट निकलने वाला है। सबसे पहले हम देखिए बृहस्पति के ट्रांजिट की बात कर लेते हैं या बृहस्पति के करंट स्थिति की बात कर लेते हैं। तो आप देखिए अभी जो आपके सामने स्क्रीन है वहां देखिए बृहस्पति जो है आपके राशि के हिसाब से मेष राशि में अगर वो ट्रांजिट कर रहे हैं तो आपके सातवें घर तुला राशि वालों के लिए 7th house में बृहस्पति का ट्रांजिट है, मंगल की राशि पे, मित्र राशि में है। और यहां से अपनी पांचवी दृष्टि जो है 11th house पे डालते हैं, जो कि आपका इनकम का हाउस है, बड़े भाई बहन का घर है, और कहीं ना कहीं वो मित्र राशि पे उनकी दृष्टि, क्योंकि सूर्य का घर है, 5 नंबर वहां लिखा हुआ है। सातवीं दृष्टि जो है उनकी लगन पे ही पड़ रही है, जो कि तुला राशि यानी कि आपकी राशि पे पड़ रही है। और जो उनकी नौवीं दृष्टि वो उनके अपनी मूल त्रिकोण राशि 9 नंबर धनु राशि पे आप देख रहे होंगे, लेकिन हाउस जो है वो करीब तीसरा हाउस है, जो नेम एंड फेम छोटे भाई बहन का घर माना जाता है एक तरीके से। तो बृहस्पति की प्लेसमेंट यहाँ पे सही है। 7th house partnership के लिए काफी अच्छा है, आपके वैवाहिक जीवन के लिए यहाँ पे काफी अच्छा रिजल्ट देंगे, व्यापार के लिए काफी अच्छा है। और तो पांचवी दृष्टि जो उनके 11th house पे पड़ रही है तो इनकम कहीं ना कहीं से बना के रखेंगे। आपके लगन पे दृष्टि है तो आपके ऊपर कहीं ना कहीं एक तरीके से मान के चलिए कि बृहस्पति का प्रभाव आपके लगन पे होने वाला है। लगन यानी आप, यानी तनु, यानी कि आपके शरीर पे, यानी आपके व्यक्तित्व पे इसका प्रभाव रहेगा। तो बृहस्पति चूंकि शुभाशुभ ग्रह हैं, ज्ञान के कारक माने जाते हैं, गुरु के कारक माने जाते हैं, तो वही सारा स्वभाव आपके जीवन में निकल के आएगा, वो करने से ही आपको फायदा भी मिलेगा। और थर्ड हाउस छोटे भाई बहन का घर है, कहीं ना कहीं नेम एंड फेम का है, अपना ही घर है, तो आपके ही किए गए शुभ कर्मों के द्वारा, या फिर आप जॉब प्रोफेशन में या बिजनेस में या पॉलिटिक्स में है, तो आपके नाम में प्रसिद्धि में वृद्धि होने वाली है। बृहस्पति चूंकि काफी शुभाशुभ प्लैनेट माने जाते हैं, तो जहां बैठते हैं और जहां देखते हैं वहीं वहां पे अमृत जैसा फल वो जरूर देते हैं। हाँ, डिपेंड करता है कि कौन से प्लैनेट के साथ वो ट्रांजिट में आएंगे, कौन से ग्रह पे उनकी दृष्टि है, लाइक जो ग्रह पे जिस हाउस पे उनकी दृष्टि है वो उनका मित्र घर है या नहीं, इन सब चीजों से फर्क जरूर पड़ता है।
जैसे ही बृहस्पति आगे ट्रांजिट करेंगे तो आप देखिए वृषभ राशि में जाएंगे, यही बृहस्पति जो काफी फेवरेबल था वो 8th house में चले जाएंगे। 8th house में जाएंगे तो किसी भी मैलेफिक हाउस माना जाता है 8th house, जो कि आपका एक तरीके से ऑब्स्टिकल्स का घर माना जाता है, रिसर्च का घर माना जाता है, आपके जो आप ये मान के चलिए कि फॉरेन ट्रेवल का भी घर माना जाता है, कहीं ना कहीं आपका लाइफ स्पेन यानी कि आपके जीवन का भी आप कह सकते हैं कि घर माना जाता है। और पुरखों से मिलने वाली संपत्ति यानी कि डूबा कहते हैं गरा हुआ धन, उस तरीके की चीजों को भी 8th house से दर्शाते हैं। क्योंकि मैलेफिक हाउस है तो बृहस्पति यहाँ पे अच्छा रिजल्ट नहीं देते हैं। तो आप बृहस्पति का रेमेडीज करते रहिए, विष्णु सहस्त्रनाम सुनते रहिए, गुरु का सम्मान कीजिए और चैरिटी वगैरह करते रहिए, आपकी काफी अच्छा रहेगा। क्योंकि देखिए बृहस्पति के पांचवीं दृष्टि भी आपके 12th house पे, तो खर्चा कहीं ना कहीं बृहस्पति बढ़ाने वाले हैं, तो खर्चा होते रहेंगे, लेकिन आप कुछ शुभ कार्य पे खर्चा कीजिए, चैरिटी कीजिए, तो बृहस्पति यहाँ पे शुभ भी हो जाएंगे। अगर आपकी कोई दशा महादशा चल रही है तो ये काफी अच्छा समय रहेगा। अगर आप फॉरेन जाना चाहते हैं, कोई व्यापार आपका फॉरेन से हो रहा है या फिर हायर एजुकेशन के लिए आप जाना चाहते हैं बाहर, तो ये चीज आपको फेवरेबल रिजल्ट देगी। अगर आप ऑलरेडी फॉरेन में रहते हैं तो भी कहीं ना कहीं रिजल्ट आपको अच्छा देने वाले हैं। उसी तरीके से उनकी जो सातवीं दृष्टि है सेकंड हाउस पे है, तो धन के लिए भी ये कहीं ना कहीं अच्छे होंगे। अगर धन आप संचय करना चाहते हैं, वाणी का भी कारक सेकंड हाउस को माना जाता है, परिवार का भी कारक माना जाता है, तो अपने व्यवहार अपने वाणी से आप चीजों को आसान अपने लिए कर लेंगे। और उनकी जो नौवीं दृष्टि है वो आपके फोर्थ हाउस पे है, चूंकि वो शनि का घर है, मित्र दृष्टि नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप ये मान के चलिए कि जब आप वाहन या घर की बात करें, चल संपत्ति की बात करें, तो बहुत सोच समझ के डिसीजन ले, क्योंकि उतना फेवरेबल रिजल्ट यहाँ बृहस्पति आपको नहीं देंगे। अब हम बात करते हैं शनि की। देखिए शनि आपके फिफ्थ हाउस में है, अपने ही घर में है शनि, है ना, तो पूर्व जन्म के कर्म के जो भी किए गए फल हैं वो जरूर मिलेंगे, क्योंकि शनि को न्यायाधीश माना जाता है। यहाँ पे शनि अफ्लिक्टेड नहीं, क्योंकि अपने घर में है, तो इसका मान के चलिए कि आपको अच्छा फल जो भी आपने कर्म किया होगा वो आपको बड़े न्यायपूर्वक आपको यहाँ पे मिलने वाला है। बच्चों को एजुकेशन के हिसाब से हायर एजुकेशन में काफी सपोर्ट करेगा, हालांकि माइंड थोड़ा डिस्ट्रैक्ट रहता है, रिजल्ट फास्ट फास्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि शनि थोड़े स्लो मूविंग प्लानिट है। अब शनि की तीसरी दृष्टि यहाँ सेवेंथ हाउस पे हो रही है, जो कि मित्र दृष्टि बिल्कुल नहीं है, तो आपके वैवाहिक जीवन में थोड़े मतभेद हो सकते हैं। व्यापार की जब बात कर लें तो पार्टनरशिप में थोड़ी समस्या हो सकती है, आपको ज्यादा अपने पार्टनर पर भरोसा होगा नहीं, इसे काफी सोच समझ कर डिसीजन लेना पड़ेगा। सातवीं दृष्टि 11th house पे है, जो कि इनकम का है, बड़े भाई बहन का। देखिए सूर्य, वहां सूर्य का घर है वो, तो मित्र दृष्टि बिल्कुल नहीं है, तो ये समय आपके अपने बड़े भाई बहन के रिश्ते खराब हो सकते हैं, इनकम आपका थोड़ा सा परेशान आप हो सकते हैं, पैसे का फ्लो थोड़ा सा नहीं रोकेंगे धीरे धीरे, लेकिन अगर आप अपने कर्म अच्छे करते हैं, मेहनत करते हैं, तो चीजें ठीक रहेंगी, क्योंकि देखिए शनि शॉर्टकट में रिजल्ट नहीं देते हैं। शनि की जो दसम दृष्टि है वो आपके सेकंड हाउस पे है और वो कहीं ना कहीं मित्र दृष्टि अगेन नहीं है, मंगल का घर है, तो धन संचय के हिसाब से आपको उतनी परेशानी, उतना फायदा आपको नहीं होने वाला है। बहुत ज्यादा सच बोलने की वजह से आपके रिश्ते अपने परिवार वालों से खराब हो सकते हैं। वाणी में अपनी मधुरता लाएं, थोड़ा संयम बरतें। आप बात करते हैं राहु के। देखिए राहु केतु, राहु आपके थ्रू आउट 6th house में विचरण करेंगे मीन राशि पे और केतु 12th house में, तो ये हेल्थ के दृष्टिकोण से और खर्चे के दृष्टिकोण से, दोनों ही दृष्टिकोण से अच्छा नहीं है। अगर आप ऑलरेडी फॉरेन कंट्री वगैरह में रहते हैं तो हो सकता है कि आपकी जॉब वहां से चली जाए, हो सकता है आपका मन ना लगे, कहीं ना कहीं आप अपनी लड़ाई आधे में ही छोड़ दें, क्योंकि देखिए जब केतु 12th house में होते हैं तो कहीं ना कहीं देखिए 12th house वैसे ही मोक्ष का घर माना जाता है, और जब केतु है तो केतु को ही मोक्ष का कारक माना जाता है, तो उससे रिलेटेड चीजों से कहीं ना कहीं आपका मन कट जाता है। आपके फालतू के खर्चे इसमें बढ़ेंगे, हेल्थ के इश्यूज हो सकते हैं राहु के 6th house में होने की वजह से। देखिए राहु मीन राशि में है, मीन राशि वैसे भी जल तत्व की राशि है और वहां मन की प्रधानता बहुत ज्यादा है, यानी क्रिएटिविटी तो बहुत देंगे आपको, लेकिन आप उसको सही जगह लगाना है। फालतू चीजों में सोच के भ्रम की स्थिति पैदा करेंगे तो फायदा कुछ नहीं होगा। आपको मेंटल प्लेन पे अपने डिसीजन, अपने आइडियाज को लेके आना है, तब जाके राहु यहाँ पे सही रहेंगे। वैसे आप मान के चलिए कि मानसिक रूप से थोड़ा परेशान रखेंगे और बीमारियों पे खर्चे आपके बढ़ सकते हैं। राहु का उपाय कीजिए, शनि टेम्पल, आप टेम्पल विजिट कीजिए, पीपल के पेड़ में जल चढ़ाइए। सुबह के टाइम विजिट करते हैं तो शाम को जाते हैं तो आप कहीं ना कहीं तिल का दीपक जरूर जलाइए। कबूतरों को या पंछियों को या आप कह लें चींटियों को और कुत्तों को खाना जरूर खिलाइए। किसी भी दिन, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक ही दिन, किसी भी दिन जो है आप ये कीजिए। ग्रैंडफादर आपके जो है उनकी सेवा कीजिए, या ग्रैंडफादर के तुल्य, या ग्रैंडफादर के दादा दादी, तो जो भी लोग मिलते हैं आप उनकी सेवा कीजिए। राहु कहीं ना कहीं आपको अच्छा रिजल्ट देंगे। राहु थोड़ा रूटीन को भी मानते हैं, रूटीन को फॉलो कीजिए। बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी का यूज मत कीजिए। अगर आपके घर में कहीं ना इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स बिखरे पड़े हैं तो उसको संभाल के रखिए। कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान खराब है उसको ठीक कराइए, तब राहु कहीं ना कहीं आपको थोड़ा बहुत फेवरेबल रिजल्ट देंगे। अब हम बात करने वाले हैं कि जितने भी ट्रांजिट होने वाले हैं उससे आपके प्रेम, व्यापार, एजुकेशन, आपका धन, उन सब पे क्या फर्क पड़ने वाला है। तो चलिए समय ना गवाते शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रेम की बात कर लें। देखिए शुभ आरंभ वर्ष आपका रोमांटिक रिश्तों के लिए शुभ माना जा रहेगा। शनि का प्रभाव, शनि पूरे वर्ष आपके पंचम भाव में रहेंगे, रोमांटिक इंटेंट बढ़ाते रहेंगे। चुनौती, विवाह के संकेत, वर्ष के अंत में आपको प्रेम विवाह की संभावना बढ़ सकती है। चुनौतियां अप्रैल, अगस्त, सितंबर में, इन्हीं महीनों में सावधान रहें, चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। मार्च और जुलाई से अक्टूबर तक ये महीने आपके रिश्ते में रोमांस को बढ़ावा देंगे। वर्ष के अंत में विवाह की संभावना, सकारात्मक प्रभाव वर्ष के अंत में विवाह की संभावना पैदा करेंगे। सारांश अगर आप देखें तो वर्ष रोमांटिक रिश्तों के लिए उत्साहजनक है। सकारात्मक अवधियों के साथ आपको ये ध्यान रखने की जरूरत है कि शनि है तो फास्ट फास्ट रिजल्ट नहीं देंगे, थोड़ा संयम बरत के चलें। आप करियर की बात करते हैं, देखिए वर्ष का जो आपका स्टार्ट होने वाला वो करियर के लिए शुभ है। गुरु और शनि का प्रभाव, देवगुरु और शनि महाराज सप्तम में और पंचम भाव में जो सफलता की दिशा में आपको मदद करेंगे। कार्य क्षेत्र में सकारात्मक प्रभाव, सूर्य और मंगल तीसरे भाव में है, राहु छठे भाव पर है, जिससे करियर में आपको समर्थन मिलेगा। मार्च और अप्रैल में चुनौतियां, इन महीने सतर्क रहें क्योंकि चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। पहली नौकरी में आपकी समस्या आ सकती है। मई और जून विरोधियों से सतर्क रहें, इन महीनों में आपको अपने कार्य क्षेत्र में विरोधियों से सतर्क रहने की जरूरत है। अगस्त से दिसंबर समृद्धि का समय, यह अवधि आपके लिए समृद्धि की होगी और आप अपने कार्य को मजबूती से करेंगे और उन्नति को प्राप्त करेंगे। शॉर्टकट में आपको कोई फायदा नहीं होने वाला है। एजुकेशन की बात करें, विद्यार्थियों के लिए वर्ष चुनौती भरा रहेगा। शनिदेव पंचम भाव में स्थित, जिससे आपके अध्ययन में थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन रहेगा, लेकिन मेहनत कीजिए फल मिलेगा। अध्ययन में वृद्धि का मौका, शनिदेव की कृपा से मार्च से मई और अगस्त तथा अक्टूबर महीने में आपको काफी एजुकेशन में फायदा होने वाला है। प्रतियोगिता प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी, यदि प्रतियोगिता की तैयारी में लगे हैं तो राहु महाराज की कृपा से सफलता के योग बन रहे हैं। उच्च शिक्षा ग्रहण करने रहे विद्यार्थियों के लिए, उच्च शिक्षा के लिए वर्ष मध्यम रहने वाला है। योग्यता पर ध्यान दे, शॉर्टकट में ना जाए। विदेश जाने का सपना आपका है तो अगर पूरा हो सकता है, खास करके एजुकेशन से रिलेटेड। अब हम बिजनेस की बात करें, व्यापार के लिए वर्ष काफी शुरुआत में काफी अच्छी रहेगी। शनि बृहस्पति राहु के योग से यह संकेत आपको मिल रहे हैं। तेजी से उन्नति, व्यापार में तेजी से उन्नति होगी। मई से अक्टूबर के बीच कुछ कमजोरी हो सकती है। नए उतार चढ़ाव, इस दौरान व्यापार में नए उतार चढ़ाव आ सकते हैं। नई योजनाएं लागू करें, नई टेक्नोलॉजी को यूज करें। सरकारी क्षेत्र के साथ काम, अप्रैल और अगस्त के महीने में सरकारी क्षेत्र के साथ आपको कोई काम करने का मौका मिलेगा, अगर आप कहीं ना कहीं सरकार से जुड़े हैं तो, या फिर कोई कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं तब। महत्वपूर्ण संपर्क, वर्ष की शुरुआत में आपको महत्वपूर्ण लोगों से संपर्क करने का मौका मिलेगा, जिससे आपका फायदा व्यापार में हो सकता है। प्रॉपर्टी और वाहन, देखिए वाहन खरीदने का उत्तम समय वर्ष के पूर्वार्ध में लें। वाहन खरीदने का उत्तम समय है खास करके 5 फरवरी से 15 मार्च तक। वाहन खरीदने में सफलता, जुलाई और दिसंबर भी वाहन खरीदने के लिए अच्छे महीने हैं। संपत्ति खरीदने के समय, संपत्ति की खरीदारी ये अच्छा साल है, विशेषकर फरवरी, अप्रैल, अक्टूबर से अक्टूबर और नवंबर तक आप कोई ना कोई संपत्ति खरीदना चाहें तो कर सकते हैं। निवेश का सुझाव, निवेश का सुझाव अगर है आपका तो आप निवेश कर सकते हैं, खास करके जमीन वगैरह के मामले में। अगर आप वैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको लॉन्ग टर्म वाले शेयर्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बजट और योजना, संपत्ति खरीदने बजट बनाएं और योजना के साथ चलें। फरवरी, अप्रैल और अक्टूबर से नवंबर के बीच ये संभावना आपकी प्रॉपर्टी के लिए बन सकती है। आर्थिक उन्नति, देखिए तुला राशि के जातकों के लिए वर्ष 2024 आर्थिक उन्नति का समय लेके आया है। धन प्राप्ति के मौके, बुध और शुक्र की कृपा से वर्ष की शुरुआत में आपको धन की प्राप्ति के अच्छे मौके मिलेंगे। खर्च पर ध्यान, केतु के चलते अचानक खर्च आएंगे, लेकिन इसमें आवश्यकता होने से ही ज्यादा खर्च करें। देखिए केतु अगर 12th house में हो तो आपको चैरिटी वगैरह पे खर्च करना चाहिए, तो जो खर्च बाकी चीजों में होंगी वो कहीं ना कहीं से ऊपर आपका हो जाएगा। व्यापार में लाभ, अप्रैल में व्यापार में लाभ हो सकता है और अगस्त में सरकारी क्षेत्र से भी आपको लाभ होगा। निवेश का सुझाव, निवेश के लिए परंपरागत तरीके अपनाएं। जनवरी, अप्रैल, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर निवेश का करना उपयुक्त रहेगा। परंपरागत तरीके यानी कि जमीन में इन्वेस्ट करें, लॉन्ग टर्म्स के शेयर खरीदें तो कहीं ना कहीं आपके लिए ठीक रहेगा। हम बात करते हैं हेल्थ। देखिए 2024 में तुला राशि के जातकों के लिए स्वास्थ्य दृष्टिकोण से मध्यम रहने वाला है। राहु केतु की वजह से आपको थोड़ी परेशानी बनी रहेगी। अपने रहन सहन पर ध्यान दे, आपको जिम्मेदारी लेकर अपने व्यवहार जीवन का जो डेली आपका रेडी रूटीन है उसको आपको सही करना पड़ेगा। असंतुलित रहन सहन अगर रहेगा तो आपको बीमारी की संभावना बढ़ सकती है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए रक्त संबंधी अशुद्धियां से बचने के लिए सतर्क रहें। रक्त दाब पर ध्यान दें, यानी कि आपका जो ब्लड प्रेशर है उसकी समस्या आपको हो सकती है। आंखें और पेट की समस्या है, आंखों और पेट की समस्या आपको होगा, पेट में आपके दर्द होने की संभावना हो सकती है, तो कुछ ना कुछ चेकअप कराते रहें। छोटा भी कोई समस्या उसको इग्नोर ना करें। बृहस्पति और केतु की स्थिति, वर्ष के उत्तरार्ध में बृहस्पति, केतु और राहु की स्थिति के कारण पेट में जुड़ी समस्या हो सकती है, क्योंकि देखिए मई के बाद बृहस्पति जब चले जाएंगे आपके 8th house में तो वहां से सीधे 12th house यानी कि जहां केतु है ऑलरेडी उस पर दृष्टि डालेंगे, जो कि कहीं ना कहीं पेट से रिलेटेड समस्याओं के लिए सही नहीं है, उस पर कोई ना कोई मोटा खर्चा आपका हो सकता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।